फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल अभी अपडेट पे। आज हम सभी के साथ इम्पोर्टेंट वीडियो में, और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी और बहुत ही खास अपडेट, जो हम बात करेंगे C B S E board two thousand twenty twenty four के लिए। जो भी कैंडिडेट्स इस बार जो एग्जामिनेशन में अपीयर होने वाले हैं C B S E board two thousand twenty twenty four को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। जो भी कैंडिडेट को इंतज़ार था आप सभी के एग्जामिनेशन के डेट शीट का, तो सीबीएसई ने कल आप सभी की डेट शीट को जारी कर दिया है। जी हाँ फ्रेंड, हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हालांकि आपने टाइम टेबल को तो देख लिया होगा, डेट शीट को आपने नोट कर लिया होगा और उसके अकॉर्डिंग आपने प्रिपरेशन भी स्टार्ट करने के लिए आपने प्लान स्टार्ट कर दिया होगा, क्योंकि आप सभी की एग्जामिनेशन जैसा कि देखा जा रहा है आपका फिफ्टींथ फेब से स्टार्ट होने जा रहा है। C B S E board class twelfth की बात करें तो जी हाँ फ्रेंड, इस वीडियो में class twelfth के स्टूडेंट्स की हम डिस्कस करने जा रहे हैं और हमारे चैनल अभी अपडेट पे आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है कि आप सभी को आज से ही कुछ बहुत से चीज़ें इंपॉर्टेंट जो आप सभी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट है, most important P Y Qs questions जो है आपको देखने को मिलेंगे और वो जो फॉर्मेट होगा वो वही फॉर्मेट वही स्टैंडर्ड होगा जो आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं अपने चैनल अभी अपडेट पे, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे। साथ साथ हमारा टेलीग्राम चैनल जिसका नेम अभी अपडेट फॉर सी यू ई टी है उसको भी ज्वाइन आप कर लेंगे। जी फ्रेंड, अभी update for C U E T को भी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिस पे हम लोग बहुत सारी इंपॉर्टेंट जो पीडीएफ्स होंगी वहाँ पे हम आपको शेयर करते रहेंगे। अभी अपडेट फॉर सीयूईटी को टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। साथ साथ आप सभी के हर एक लेटेस्ट अपडेट सीबीएसई की सबसे पहले आपके चैनल अभी अपडेट पे प्रोवाइड की जाएगी। चलिए फिर जल्दी से देख लेते हैं आप सभी की एग्जामिनेशन की डेट शीट क्या है, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे, प्रॉपर एनालाइज करेंगे कि आप सबको प्रॉपर टाइम दिया गया है। इस बार का जो ड्यूरेशन होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रीवियस ईयर से माइंड में कंफ्यूजन रहता था और साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती थी कि एग्जामिनेशन में प्रॉपर टाइम नहीं दिया है सीबीएसई ने उनके प्रिपरेशन के लिए। हालांकि इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है, चाहे आप पीसीएम स्टैंडर्ड ग्रुप के आप स्टूडेंट हो या फिर पीसीबी के हो या फिर कॉमर्स स्ट्रीम के या फिर आपके सोशल साइंस के कोई सब्जेक्ट्स हो, आर्ट्स साइड के स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हो, सभी के लिए प्रॉपर टाइम डिवीज़न इस बार सीबीएसई ने उनकी जो डेट शीट को ओवरऑल अगर देखा जाए तो साफ साफ देखने को मिल रहा है। हालांकि आप सभी कैंडिडेट पेन पेंसिल लेकर बैठेंगे और अपने जो डेट्स हैं उसको आप नोट डाउन कर लेंगे। आप सभी के देखिए फिफ्टीन फेब से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहे हैं सीबीएसई class twelfth के स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पेपर होने जा रहा है वो सभी का वो है आपका Hindi elective and Hindi core का। जी हाँ फ्रेंड, नाइनटीन्थ फेब से जिन भी स्टूडेंट्स ने सीबीएसई बोर्ड class twelfth में और ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपने अगर हिंदी सब्जेक्ट ऑप्ट किया है तो उनका सबसे पहला पेपर नाइनटीन्थ फेब से स्टार्ट होने जा रहा है, जो मेन पेपर है, जो बड़ा पेपर है। जी हाँ फ्रेंड, उसके बाद हम बात करें ऑप्शनल सब्जेक्ट है हिंदी, तो उसके साथ साथ जो भी कैंडिडेट्स ने हिंदी के लिया होगा या फिर हिंदी इलेक्टिव कोर होगा या इलेक्टिव हिंदी कोर होगा, तो उन सभी का एग्जामिनेशन नाइनटीन फेब को होगा। Then उसके बाद जो मेन एग्जामिनेशन आप देख सकते हो, अगर आपका इनमें से भी कोई एग्जामिनेशन है तो आप अपनी डेट शीट को नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। साथ साथ मैं इसका पीडीएफ जो है अपने टेलीग्राम चैनल अभी अपडेट फॉर सीयूटी पर भी हम सेंड कर दे रहे हैं, वहां से भी आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो अपने टाइम टेबल को। सभी कैंडिडेट चलिए देख लेते हैं। नेक्स्ट हम पेपर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट पेपर है वो आपका ट्वेंटी सेकेंड फेब को होने जा रहा है, जो आप सभी का English elective English elective core हो गया या फिर English elective C B S E functional English का जो एग्जामिनेशन हो गया, यानी कि इंग्लिश के examination twenty second Feb two thousand twenty twenty four को कंडक्ट किया जाने वाला है। C B S E board class twelfth के स्टूडेंट्स की बात करें तो जो मेन एग्जामिनेशन जो सभी कैंडिडेट जो होंगे क्लास ट्वेल्थ के, उनको इस एग्जामिनेशन में अपीयर होना है ट्वेंटी सेकेंड फेब की बात करें। ओके, और बात करें जो एक्चुअली मेन सब्जेक्ट है आपको मैं उसी की डेट्स बता रहा हूँ, और साथ साथ जो भी अगर अदर सब्जेक्ट्स हैं आपके तो आप वहाँ पर आप देख सकते हो, नोट डाउन कर लीजिए अपनी कॉपी में और प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। देखिए ट्वेंटी थर्ड आपके ट्वेंटी सेकेंड फेब के बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं ए आई का भी एग्जामिनेशन है और आपका ऑप्शनल जो भी सब्जेक्ट उन्होंने लिया होगा, टैक्सेशन हो गया, तो आप देख लीजिए। बट मैं मेन एग्जामिनेशन की बात करें पीसीएम स्टूडेंट का जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन जो इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी सेवन फेब को, जो है आपका chemistry का। जी हाँ friend, twenty seven twenty second से ट्वेंटी सेवन, यानी कि देख सकते हैं मैंने वही बताया ना आपको स्टार्टिंग में वीडियो में कि सीबीएसई ने इस बात का प्रॉपर जो ड्यूरेशन है इस तरीके से सेट किया गया है जैसे कोई भी स्टूडेंट को किसी प्रॉब्लम किसी तरीके की प्रॉब्लम ना हो, प्रॉपर टाइम ड्यूरेशन के साथ गैपिंग प्रॉपर दी गई है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सभी कैंडिडेट को प्रॉपर तरीके से chemistry के एग्जामिनेशन आपको प्रिपरेशन करने के लिए overall four to five days आपको मिल रहे हैं, sorry three to four days मिल रहे हैं, तो आप प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हो। बीच में गैपिंग बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट हम बात करें जो मेन एग्जामिनेशन, देखिए आर्ट स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन जो है नेक्स्ट आपका ट्वेंटी नाइन्थ फेब को जो ज्योग्राफी का है। नेक्स्ट एग्जामिनेशन पीसीएम ग्रुप के स्टूडेंट्स का जो मेन है वो आप सभी का फिजिक्स का है, जो फोर्थ मार्च को कंडक्ट कराया जाने वाला है। देखिए तो प्रॉपर गैपिंग, देखिए ट्वेंटी सेवन्थ फेब को आपने देखा, ट्वेंटी सेवन फेब को chemistry का था, तो फोर्थ मार्च को आपका फिजिक्स का एग्जामिनेशन है, प्रॉपर गैपिंग है। ओके, साथ साथ अब हम बात करेंगे मेनली अदर सब्जेक्ट्स, जैसे हम बात करें फिजिकल एजुकेशन का जो एग्जामिनेशन है आप देख सकते हो वो है आपका ट्वेल्थ मार्च। ओके, तो ट्वेल्थ मार्च को फिजिकल एजुकेशन हो गया आपका।
Then हम बात करें जो इम्पोर्टेंट एग्जामिनेशन है वो है आपका एटीन्थ मार्च। जी हाँ, एटीन्थ मार्च को जो मेन एग्जामिनेशन वो है इकोनॉमिक्स। कॉमर्स स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन जो स्टार्ट होगा मेन है जो इकोनॉमिक्स का वो है आपका एटीन्थ मार्च को। एंड पीसीबी स्टूडेंट्स का जो बायोलॉजी का एग्जामिनेशन है वो है नाइनटीन्थ मार्च को। आप सभी प्रिपरेशन करके रखिएगा। एटीन्थ मार्च को इकोनॉमिक्स का एग्जामिनेशन एंड नाइनटीन्थ मार्च को बायोलॉजी का एग्जामिनेशन होने जा रहा है। ओके, नेक्स्ट बात करें आप सभी का, देख सकते हो political science twenty second March, then twenty third March को मेन एग्जामिनेशन कॉमर्स वाले स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का ट्वेंटी थर्ड मार्च का जो है वो आपका अकाउंटिंग का होने जा रहा है। या फिर अकाउंटिंग का एग्जामिनेशन जो है आप सभी का जो है आपका ट्वेंटी थर्ड मार्च को होने जा रहा है। Okay my dear friend, move on करते हैं नेक्स्ट एग्जामिनेशन की जो आप सभी का है। आप सभी का जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन अकाउंटेंसी के बाद ओवरऑल हम बात करें आप सभी का जो next examination twenty seventh March को है जो कॉमर्स स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स का बी एस टी का एग्जामिनेशन। जी हाँ, बी एस टी का एग्जामिनेशन ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को इस बार कंडक्ट किया जाएगा। आप सभी की देखिए प्रॉपर गैपिंग है, आप इकोनॉमिक्स अकाउंटेंसी के पेपर के बाद और इकोनॉमिक्स के पेपर के बाद आपके पास भी प्रॉपर टाइम है बी एस टी के पेपर के प्रिपरेशन के लिए। जी हाँ, देख सकते हैं बी एस टी का एग्जामिनेशन ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को एंड होगा। Then जो आर्ट स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का ट्वेंटी एट्थ मार्च को हिस्ट्री का एग्जामिनेशन है। ओवरऑल लास्ट एग्जामिनेशन जो I T का होगा सेकेंड अप्रैल को। ओके my dear friend, तो देख सकते हो फिफ्टींथ फेब से एग्जामिनेशन आप सभी के स्टार्ट हैं और फिफ्टींथ फेब के एग्जामिनेशन के स्टार्टिंग से लेकर आप सभी का एंड जो होने जा रहा है आपकी एग्जामिनेशन देख सकते हो आप सभी का सेकेंड अप्रैल तक। जी हाँ फ्रेंड, फिफ्टीन फिफ्टींथ फेब से ट्वेंटी फोर से लेकर आपके एग्जामिनेशन जो गया आपका second April two thousand twenty twenty four तक आप सभी के एग्जामिनेशन होने जा रहे हैं। तो आप सभी प्रिपरेशन करिए, स्टार्ट कर दीजिए। आप सभी के लिए most important P Y Qs questions जो हैं हमारी टीम बहुत ही जल्द अपने चैनल पे अपडेट करेगी और अपलोड करेगी, जैसे आप प्रिपरेशन कर पाओ विथ सॉल्यूशन। जी हम पी वाई क्यूज़ हम लोग डिस्कस करेंगे, साथ साथ most probable important questions V V I P questions भी हम लाते हैं जो इंपॉर्टेंट होता है, बहुत सारे कैंडिडेट को हेल्पफुल होता है, तो वो सभी चीज़ हम करने जा रहे हैं फिर से इस बार। और साथ साथ जिन भी कैंडिडेट ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल जिसका नेम अभी update for C U T है अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स होंगी वो भी हम वहाँ पे अपडेट करते रहेंगे। टेलीग्राम चैनल हमारा अभी update for C U T है और साथ साथ टेलीग्राम चैनल के साथ साथ हमारा यूट्यूब चैनल अभी अपडेट को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा। कोई भी अपडेट होगी सीबीएसई की सबसे पहले आपके अपने चैनल अभी अपडेट पे प्रोवाइड की जाएगी। ओके my dear friend, आप सभी के एग्जामिनेशन के लिए ऑल the best. आप प्रिपरेशन अच्छे से करते रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching this video. Thank you.